बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. आज हम बनाएंगे mutton Makhana Gosht, जो कि मज़ेदार, टेस्टी और आप सबको पसंद आने वाली रेसिपी है। तो चलिए देख लेते हैं इसे हम किस तरीके से तैयार करेंगे और इसमें क्या-क्या सामान की ज़रूरत होगी। बहुत ही सिंपल, इजी है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले एक कुकर गर्म होने के लिए रखेंगे। इसमें दो सर्विंग स्पून तेल डालेंगे। इसी के साथ में एक इंच अदरक का टुकड़ा और बीस से पच्चीस की कली लहसुन की डाल देंगे। लहसुन को हल्का सा गोल्डन फ्राई होने तक फ्राई कर लेंगे। उसके बाद दो बड़े साइज़ के प्याज लेके स्लाइस कट कर लेंगे। जैसे ही लहसुन का कलर चेंज होगा, अब हम इसमें प्याज शामिल कर देंगे। प्याज का भी हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे, तकरीबन तीन चार मिनट तक। प्याज को हमने बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक नहीं पकाना है, सिर्फ इसकी कच्ची स्मेल ख़त्म होने तक इसे कुक करेंगे। उसके बाद इसे निकाल लेंगे, ठंडा करके थोड़ा सा पानी के साथ इसका पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसमें प्याज निकाल लिए हैं। तो ये लहसुन, अदरक, प्याज तीनों का पेस्ट बना लेंगे पानी के साथ। अब इसमें थोड़ा सा तेल और डाल दिया है। टोटल हमने यहाँ पर डेढ़ सौ एम एल तेल का यूज़ किया है। इसमें आठ दस दाने काली मिर्च के, तीन लौंग, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची और दो तीन तेज़पत्ता डाल देंगे। जैसे ही हमारे मसाले चटक जाएंगे, हम इसमें मटन शामिल कर देंगे। हमने यहाँ पर बोनलेस लिया है साढ़े सात सौ ग्राम। अब हमने इसे तकरीबन छः सात मिनट के लिए अच्छे से तेल में फ्राई कर लेना है। मटन में काफ़ी सारा पानी होता है जिसे आपने ड्राई कर देना है। लगातार चलाते रहेंगे। आपने ये सारा काम हाई फ्लेम पे करना है। अब हम कुछ पाउडर मसाले देख लेते हैं। तो दो टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी का पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, डेढ़ टी स्पून कलर वाली मिर्च है, हाफ टी स्पून तीखी वाली मिर्च है। आप कोई सी भी मिर्च का यूज़ कर लीजिए। ये दोनों ही मिर्च तीखी है। मैंने यहाँ पर काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर यूज़ नहीं किया है। एक टेबल स्पून नमक डाल देंगे। मिर्च और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिएगा। इसे दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे लगातार चलाते हुए। जब मसाले अच्छे से पक जाएंगे तो हमने जो लहसुन, अदरक और प्याज का पेस्ट बनाया था फ्राई करके उसे डाल देंगे। इन सभी मसाले के साथ गोश्त को हमने तकरीबन छः से सात मिनट तक अच्छे से भून लेना है, या जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। तो जार को खंगालते हुए मैंने थोड़ा सा इसमें पानी डाल दिया है, तकरीबन वन थर्ड कप। मसालों को खूब अच्छे से हमने मटन के साथ भून लिया है। आप देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है, मसाला हमारा अच्छे से दानेदार हो चुका है। अब हम इसमें दही डाल देंगे एक करछी भर के।
तो ये पचास ग्राम के करीब दही है, ज़्यादा दही का यूज़ नहीं करेंगे और दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं लें। इसे भी अच्छे से तीन चार मिनट के लिए कुक कर लेना है जब तक कि दही अच्छे से पक नहीं जाता। तो यहाँ पर हमने मटन को दही के साथ अच्छे से भून लिया है, ये देखिए। अब हमने मटन को गलाने के लिए इसमें पानी शामिल करना है, यानी कि ग्रेवी लगाना है। मैं यहाँ पर इसमें डेढ़ गिलास पानी का यूज़ कर रही हूँ। इसमें मटन अच्छे से गल जाएगा और जितनी ग्रेवी चाहिए उतनी रह भी जाएगी। इसमें बहुत ज़्यादा पतली ग्रेवी नहीं रहती है, थोड़ा सा थिक बनता है ये। अब इसे कवर कर देते हैं और तकरीबन तीन से चार प्रेशर आने तक कुक करेंगे। उसके बाद गैस की फ्लेम स्लो करके दस मिनट तक पकने देंगे। उसके बाद अपने आप प्रेशर रिलीज़ होने देंगे। गैस की फ्लेम हाई रखेंगे प्रेशर आने के टाइम। तो जैसे ही इसका प्रेशर रिलीज़ हो जाएगा, लिड ओपन करेंगे और इसे चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर इसकी ग्रेवी वैसी ही है जैसे हमें चाहिए थी, परफेक्ट। अब मटन चेक कर लेते हैं। तो मटन बहुत अच्छे से गल चुका है। इसे साइड में रख के एक तड़का तैयार करेंगे। तो एक सर्विंग स्पून तेल या देसी घी डाल लें। इसमें चार लाल मिर्च डाल दी है हमने और तकरीबन वन थर्ड कप मखाने डाल दी हैं। मिर्च फूट सकती है तो आप ध्यान रखिएगा। गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे और इसमें दो टेबल स्पून कसूरी मेथी डाल देंगे। कसूरी मेथी बहुत जल्दी जल जाती है तो ख़ास ध्यान रखें। अब हमने इसे मिक्स कर लेना है और इसे डाल देना है मटन के अंदर। ये तड़का डाल देंगे, इससे काफ़ी टेस्ट बढ़ जाता है, बहुत ही मज़े का बनेगा। तो हम इसमें शामिल कर देते हैं इसे। गैस की फ्लेम ऑन करेंगे स्लो फ्लेम पे। इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया रंगत आई है इसकी। अब हम इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च को मैंने बारीक बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं कट करें। और दो से तीन टेबल स्पून हरा धनिया बारीक कटा हुआ। इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे, दो मिनट के लिए कवर कर देंगे ताकि तरी ऊपर आ जाएगी। गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। दो मिनट बाद हम इसे डिश आउट करेंगे। देखिए बहुत ही मज़े का बना है। आप इसे चावल के साथ खाएं, पराठों के साथ खाएं, नान कुलचा सभी के साथ ये अच्छा लगता है, बहुत ही मज़े का। तो आप इस रेसिपी को इसी तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक हमें ज़रूर दें। कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं इंशाल्लाह जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय।